हेलो एवरीवन, देखिए आज से हम लोग DIFFERENTIAL EQUATION यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार कॉन्सेप्ट होता है DIFFERENTIAL EQUATION का। आ, काफ़ी बहुत मज़ा आएगा आपको बनाने में। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके एमसीक्यूज़ नहीं छूटते अगर आप थोड़ा इसकी कॉन्सेप्ट को अच्छे से पकड़ लो, राइट। तो देखिए इसमें हम लोग दोनों तरह का DIFFERENTIAL EQUATION देखेंगे। आ, पहले तो हम लोग ordinary DIFFERENTIAL EQUATIONS देखेंगे, देयर आफ्टर हम लोग इसके बाद पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION भी देखने वाले हैं। तो आप वन बाई वन यहाँ से मेरे लेक्चर देखते जाओगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। पहले जो डेफिनेशन है ordinary DIFFERENTIAL EQUATION का, यानी ODE का क्या होता है, एन इक्वेशन इन्वॉल्विंग डेरिवेटिव और derivatives of the dependent variable with respect to independent variable is called an ordinary DIFFERENTIAL EQUATION. Okay, जैसे देखिए पहले तो आप ये जानते हो ना कि इक्वेशन, आप इक्वेशन को जानते हो। कोई भी अगर इक्वेशन मैं लिखूं, एक मैं लेता हूँ सिंपल सा इक्वेशन, राइट। जैसे मान लीजिए मैंने एक सिंपल अलजेब्राइक इक्वेशन ले लिया, x square minus three x plus two equal to zero. ये मेरा सिंपल अलजेब्राइक इक्वेशन है। यहाँ पे जो वेरिएबल है वो क्या है, तो वो है आपका एक्स। तो ये आपका इक्वेशन हुआ। लेकिन जब मैं DIFFERENTIAL EQUATION की बात करूँगा, ध्यान दीजिएगा, तो DIFFERENTIAL EQUATION में मैं इक्वेशन में मेरा वेरिएबल क्या होगा, तो यहाँ पे जो मेरा वेरिएबल होगा वो होगा differential coefficient D C, right. D C का मतलब क्या होगा, डी सी का मतलब होगा डिफरेंशियल, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, ये मैं लूँगा। तो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट को हम लोग कैसे शो करते हैं, तो हम लोग इसको शो करते हैं, सपोज कीजिए जैसे d y by d x, इस तरीके का। तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि जो y है डेफिनेटली क्या है, ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, डिपेंडेंट वेरिएबल, ओके। इसको हम लोग शॉर्ट में dv भी बोलते हैं। और ये आपका जो x है वो क्या है, वो है आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, तो इसको हम लोग शॉर्ट में IV भी बोलते हैं, राइट। तो क्या बोल रहा है कि जो इक्वेशन आप लिखोगे ना वो किसमें लिखोगे, वो लिखोगे taking variable as differential coefficient, यानी जहाँ पे आपका x था, राइट, इक्वेशन के मैटर में, एक सिंपल इक्वेशन के मैटर में जो आपका x था, अब वो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट अगर वहाँ पे आ जाता है तो डेफिनेटली जो इक्वेशन बनेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे DIFFERENTIAL EQUATION। जैसे मैं यहाँ पे आपको कुछ एग्जांपल दिखा दूँ, राइट। जैसे मान लीजिए मैंने लिया d y by d x whole square plus three y equal to zero. तो ये क्या है, अब आप देखोगे कि इसमें जो है डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आपका जो है मेन वेरिएबल है डी सी, ओके। तो इसमें ये लिखा हुआ है, तो अगर कोई इक्वेशन डिफरेंशियल कोएफिशिएंट के टर्म्स को रखता है इस तरीके से, राइट, अब उसमें वो वन ऑर्डर का भी हो सकता है, हायर ऑर्डर का भी हो सकता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि डेरिवेटिव हो सकता है एक हो या एक से ज़्यादा डेरिवेटिव्स भी वो कॉन्टेन कर सकता है। तो ऐसे इक्वेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, ऐसे इक्वेशन को हम लोग बोलेंगे DIFFERENTIAL EQUATION। ये मेरा क्या है, ये मेरा है DIFFERENTIAL EQUATION, राइट। कुछ हम लोग और भी यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे तो क्लैरिटी आ जाएगा। जैसे ये हो गया वन, दूसरा एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ d two y by d x square plus three d y by d x is equal to two x. इसको भी आप देखिएगा तो क्या है, ये भी आपका DIFFERENTIAL EQUATION है, क्योंकि इसमें एक सेकंड ऑर्डर का डेरिवेटिव है, एक फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव है। तो जो मेन इसमें जो वेरिएबल है वो मेरा क्या है, वो मेरा डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, राइट। तो हम इसके लिए इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे, that's why we called it a DIFFERENTIAL EQUATION। तो इस तरह के इक्वेशन को आप DIFFERENTIAL EQUATION बोलोगे। बहुत सिंपल है, राइट, कुछ आपको करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बहुत आसानी से आप इस तरह का इक्वेशन को जो है लिख सकते हैं, समझ सकते हैं। इससे हम लोग वर्किंग करेंगे तो वहाँ पे भी हम लोगों को ये काफ़ी हेल्प करेगा, राइट। जैसे मैंने यहाँ पे एक और इक्वेशन लिख दिया है, तो ये सारे क्या है, ये सारे आपका DIFFERENTIAL EQUATION है। मतलब जिसमें वेरिएबल के प्लेस में आपके पास क्या होगा, आपके पास में डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होगा, राइट। उसके अलावा भी वेरिएबल उसमें होगा, लेकिन मेन जो होगा वो क्या होगा, वो आपका डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होगा। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ आपको एक ध्यान देना है कि हमारा जो एक है आपका ordinary differential equation और एक है मेरा पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION। तो इनमें क्या देखने में क्या फ़र्क होता है इक्वेशन वाइज, तो देखने में ये फ़र्क होता है, याद रखिएगा। इसमें जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, राइट, वो आपका एक ही होगा, ठीक है, ओनली वन, कोई एक ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा। जबकि इसमें जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा ये आपका क्या हो सकता है, ये आपका many one, more than one हो सकता है, मोर देन वन, वन भी हो सकता है, वन से ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन इसमें एक ही होगा। जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे देखिए, आ, मैं ordinary differential equation जब लिख रहा हूँ तो आप देखिएगा कि आपका जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो y है, राइट, और जो डिपेंडेंट वेरिएबल है, सॉरी, जो डिपेंडेंट वेरिएबल है वो आपका y है और जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो हमारा x है, राइट। तो इसमें ordinary differential equation में आप देखेंगे कि जैसे मान लीजिए आपने कहीं पे ऐसा लिखा हुआ, ऐसा लिखा हुआ है D two y by d x square plus three d z by d x plus three y is equal to zero. तो एक से ज़्यादा यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये भी आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है y, z भी आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो डिपेंडेंट वेरिएबल आप चाहे जितना भी लो ले लो, लेकिन जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो एक ही लिया गया है, x। यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होगा, एक ही होगा, लेकिन पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION में एक से ज़्यादा हो सकता है। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैंने ये ले लिया, राइट, पार्शियल डेरिवेटिव है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, और मैंने जेड ले लिया, partial derivative with respect to y equal to zero. तो ये क्या हो गया, ये मेरा हो गया पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION। इसमें मैंने दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल लिया है, एक मैंने एक्स लिया है, एक मैंने क्या लिया है, एक मैंने वाई लिया है, राइट। तो इसी तरह से आपको याद रखना है कि पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION के केस में हम लोग एक से ज़्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल ले सकते हैं। बात फॉलो कर रहे हो, ठीक है। तो ये आपका पार्शियल DIFFERENTIAL EQUATION है, लेकिन जब ordinary differential equation आप लिखेंगे तो उसमें जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल रहेगा वो आपका सिर्फ एक ही रहेगा, ये आपको ध्यान देना है, राइट। अब इसके बाद जो इंपॉर्टेंट है वो है हमारा order and degree of ordinary differential equation। तो उसको हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ऑर्डर ऑफ DIFFERENTIAL EQUATION मैंने डिफाइन कर दिया है। बहुत सिंपल होता है, काफ़ी इजीली आपको ये याद रहेगा। What is order of differential equation? The order of highest order differential coefficient HOD present in the differential equation is called order of differential equation. तो कुछ करना नहीं है आपको, क्या करना है ना, जो आपको DIFFERENTIAL EQUATION दे रखा है उसमें आपको HOD तलाश करना है, राइट। HOD का मतलब क्या हो गया, HOD बोलते हैं उस डिफरेंशियल कोएफिशिएंट को जिसका ऑर्डर क्या होगा, हाईएस्ट होगा। यानी हाईएस्ट ऑर्डर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट को आप देखेंगे, जो उसका ऑर्डर होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर कह देंगे, राइट। जैसे आपको पता है कि d two y by d x square ये डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, डी सी है, और इसका ऑर्डर कितना है, ऑफ ऑर्डर, ऑफ ऑर्डर टू, ठीक है। इसी तरीके से मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ है d cube y by d x cube, तो ये भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, इसका ऑर्डर कितना है, इसका ऑर्डर है थ्री, राइट। तो आपको क्या करना है, मैक्सिमम वाला देखना है कि जो सबसे बड़ा जो है डीसी होगा, सबसे बड़े ऑर्डर का, तो जो उसका ऑर्डर होगा वही पूरे DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर हो जाएगा। ये एग्जाम्पल करने से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, राइट।
नेक्स्ट होता है आपका DEGREE OF DIFFERENTIAL EQUATION। ये क्या होता है? तो the positive power raised to H O D, मतलब एच ओ डी तो आप देख लोगे, वो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जिसका ऑर्डर सबसे ज़्यादा है वो एच ओ डी होता है, राइट। अब उस एच ओ डी पर जो पावर होगा ना, पॉजिटिव पावर, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? उसको हम लोग बोलेंगे DEGREE OF DIFFERENTIAL EQUATION। Example से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जैसे देखिए मैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूँ, राइट। नंबर वन देखिए, यहाँ पे ये आपका DIFFERENTIAL EQUATION है, ordinary DIFFERENTIAL EQUATION है, राइट, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे तो सबसे पहले आपको एच ओ डी तलाश करना है कि एच ओ डी कौन है, मतलब सबसे बड़ा ऑर्डर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट। ये देखिएगा तो ये जो है आपका डी सी है वन ऑर्डर का, ऑफ वन ऑर्डर, क्योंकि ये आपका सिंपली क्या है, सिंपली आपका D Y by D X है। ये जो है आपका डी सी है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, इसका ऑर्डर कितना है, ऑफ टू ऑर्डर, राइट। तो जिसका ऑर्डर ज़्यादा है वही क्या होगा, वही मेरा एच ओ डी होगा। तो ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा हो गया एच ओ डी। अब इसका ऑर्डर कितना है, तो इसका ऑर्डर टू है, चूँकि दो बार तक डिफ्रेंसिएशन किया गया है, तो इसीलिए जो पूरा DIFFERENTIAL EQUATION इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। और DEGREE क्या हो जाएगा, तो एच ओ डी का पावर देखना है आपको, राइट। अब आप देखिए ये आपका एच ओ डी है, ये मेरा पूरा एच ओ डी है, ठीक है। इसका मैं अगर पूरा पावर देखूं तो पावर तो कुछ है नहीं, तो वन कहलाएगा, ठीक है। इसका DEGREE क्या हो जाएगा, one. Very simple. Second question देखिए और खुद से बनाइए, अब आपसे डेफिनेटली बनेगा। एच ओ डी कौन है, सबसे हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव कौन है, डेफिनेटली यही है, तीन ऑर्डर का डेरिवेटिव है ये, it is our H O D. इसका ऑर्डर क्या है, थ्री, तो पूरे DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर क्या होगा, थ्री, ठीक है। ऑर्डर क्या हो गया, थ्री। और इसकी DEGREE क्या है, तो इस पर जो पावर है वो क्या है, वो है आपका टू, तो यही पूरा DIFFERENTIAL EQUATION का DEGREE होगा। आपको आगे देखने का जरूरत ही नहीं है, आप एच ओ डी देखना, जो उसका ऑर्डर है वो पूरे DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर होगा, जो उसकी DEGREE है वो पूरे DIFFERENTIAL EQUATION की DEGREE होगी। बहुत सिंपल होता है, राइट। आगे देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे ना तो इधर आपका फ्रैक्शनल में लिखा हुआ है, तो याद रखिएगा ऑर्डर तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि आपको बस ये देखना है कि आपका डीसी हाईएस्ट ऑर्डर का कौन सा है। तो यहाँ पे तो खैर एक ही बार डिफ्रेंसिएशन है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी एक ही बार है, तो ऑर्डर जो डीसी का है वो वन है, तो नो डाउट ऑर्डर आप लिख पाएंगे, ऑर्डर सिंपली वन होगा। बट अभी आप DEGREE नहीं लिख पाओगे, क्योंकि DEGREE के लिए आपको जो डीसी है ना, जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, वो पॉलिनोमियल फॉर्म में होना चाहिए। क्या होना चाहिए, जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है क्या होना चाहिए, वो इज इन, वो फॉर्म करना चाहिए पॉलिनोमियल, ठीक है। D C क्या करना चाहिए, फॉर्म करना चाहिए पोलिनोमियल, राइट, फॉर्म पोलिनोमियल। तो रेशनल फॉर्म में तो पोलिनोमियल नहीं बनेगा, इसको आप क्या कीजिए ना, यहाँ पे आप थोड़ा सा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए तो क्या बन जाएगा, जैसे मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो आ जाएगा d y by d x minus d y by d x का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और minus one equal to zero ये आपका आ जाएगा। तो अब आपका ये क्या हो गया, पोलिनोमियल फॉर्म में है डी सी। तो अब आप यहाँ पे ऑर्डर तो वन है, ऑर्डर तो बदलेगा नहीं, वो तो शुरू में ही दिख गया था कि एक ही बार तक का हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ठीक है। तो इसकी डिग्री क्या है, डिग्री यहाँ पे हमको दिख रहा है कि डिग्री टू है d y by d x का हाईएस्ट डिग्री। तो ये आपका क्या हो गया, या यही आपका एच ओ डी है, राइट, ओके। और इसकी जो हाईएस्ट डिग्री है तो उसको हम लोग क्या ले लेंगे, टू, क्लियर है। तो याद रखिए कि दोनों जगह आपका d y by d x था, यानी दोनों एच ओ डी है, लेकिन जो हाईएस्ट जो पावर होगा सो लेना है, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा मैं डेफिनेशन को कर देता हूँ ऐसा, यहाँ पे मैंने लिखा था द पॉजिटिव पावर, तो यहाँ पे आप कर दीजिएगा the largest positive power, right. तो जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पावर होगा एच ओ डी का, चूँकि हो सकता है एच ओ डी आपका एक से ज़्यादा जगह पे आया हो, तो उसमें जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पावर होगा उसको आपको लेना है, ठीक है। जैसे हम लोगों ने इस केस में देखा कि इस केस में एच ओ डी क्या है, ये भी एच ओ डी कहलाएगा चूँकि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, एक ही ऑर्डर का है, लेकिन जो सबसे बड़ा पावर है वो दो लगा हुआ है, तो इसलिए इसका डिग्री टू होगा, करेक्ट है जी, ठीक है। आगे देखिए, यहाँ पे हम देखेंगे तो ये अगेन देखिए, यहाँ से आप देख करके ना डायरेक्ट आप ऑर्डर तो कह सकते हो, क्योंकि जो सबसे बड़ा डीसी है वो है दो ऑर्डर का, यहाँ पे दिख रहा है, तो ये आपका हो गया एच ओ डी, तो ये आपका हो गया ऑर्डर इसका टू। अच्छा, तो आपका जो ऑर्डर ऑफ DIFFERENTIAL EQUATION है, right, order of DIFFERENTIAL EQUATION वो टू हो गया। डिग्री, डिग्री के लिए अभी मैं इसको नहीं कह सकता क्योंकि यहाँ पे देखिए फ्रैक्शनल पावर है और पोलिनोमियल फॉर्म होने के लिए आपको फ्रैक्शनल को हटाना पड़ेगा, तो आप दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दीजिए। तो अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दूं तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा one plus d y by d x का होल स्क्वायर का पावर आ जाएगा आपका कितना, थ्री, राइट। और इधर आपका आ जाएगा d two y by d x square का पावर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो यही मेरा एच ओ डी था, ठीक है, इसका ऑर्डर टू है तो पूरे DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर टू हो गया। अब इसके ऊपर जो पावर है वो भी टू है, तो डिग्री भी क्या हो जाएगा DIFFERENTIAL EQUATION का, टू हो जाएगा, राइट। तो ऑर्डर ऑफ DIFFERENTIAL EQUATION ये भी आपका टू आ गया और डिग्री ऑफ DIFFERENTIAL EQUATION ये भी आपका टू आ गया, करेक्ट है जी। यहाँ पे फिर से देखेंगे तो फिर से आपको अगर एच ओ डी देखना है तो सबसे बड़ा जो ऑर्डर का डी सी है वो तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि ये मेरा एच ओ डी है, तो इसका ऑर्डर फोर है, तो no doubt order of DIFFERENTIAL EQUATION four हो जाएगा। But again degree find out करने के लिए आपको ये फ्रैक्शनल पावर को हटाना पड़ेगा, जो रेशनल पावर यहाँ पर है, इस रेशनल पावर को हटाना पड़ेगा। कैसे हटा सकते हैं? तो बहुत जल्दी हटा सकते हैं आप एक ही बार में। देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, बाकी को मैं उधर ले जाता हूँ, तो six minus five d y by d x minus five d cube y by d x cube, ये हो जाएगा अलग। अब इधर पावर टू बाई फाइव है तो मैं दोनों तरफ जो है फाइव फिफ्थ पावर से मल्टीप्लाई करूँगा तो इधर टू आ जाएगा, इधर फाइव आ जाएगा। तो अब ये आपका हो गया पोलिनोमियल फॉर्म में, राइट। एच ओ डी अगेन आपका वही है जो पहले था, एच ओ डी तो चेंज करेगा नहीं। ये फोर ऑर्डर का था तो ऑर्डर तो फोर है, बट इसकी जो इंडेक्स पॉजिटिव पावर है वो टू है। So degree of differential equation is two. बहुत सिंपल होता है। एक श्योर क्वेश्चन है एग्जाम में, ऑर्डर और डिग्री का क्वेश्चन अक्सर आता है, तो आपको मिस नहीं करना, बिल्कुल करेक्ट करके आना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो क्वेश्चन नंबर सेवन, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए ऑर्डर के मैटर में तो कोई दिक्कत नहीं है, सबसे बड़ा ऑर्डर आपको दिख रहा है। अच्छा यहाँ पे y का पावर ट्रिपल डैश लगा हुआ है, इसका मतलब आप जानते हो, इसका मतलब होता है कि तीन ऑर्डर का डीसी, राइट, ओके। तो ये आपका तीन ऑर्डर का है, ये आपका चार ऑर्डर का है, तो यही मेरा एच ओ डी होगा, हाईएस्ट ऑर्डर यही हो गया। तो इसका ऑर्डर फोर है तो ऑर्डर ऑफ DIFFERENTIAL EQUATION आपका फोर हो जाएगा। डिग्री, देखिए डिग्री यहाँ पे नॉट डिफाइन होगा, ये आपको ध्यान देना है। क्यों डिफाइन नहीं होगा? इसलिए कि जो आपका डीसी है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, वो पोलिनोमियल फॉर्म में नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे d cube y by d x cube है साइन के साथ में, राइट। और अगर मैं साइन का एक्सपेंशन करूँ तो आपको पता है साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है, x minus x cube by factorial three plus x five by factorial five, इस तरीके से। आइए इनफाइनाइट टर्म होता है, तो अगर मैं यहाँ पे साइन ये वाई ट्रिपल डैश जो है तीन ऑर्डर का डेरिवेटिव इसको लेके चलूँ तो ये इसी फॉर्म में चलेगा कि पावर थ्री फैक्टोरियल, तो ये आपको क्या है इनफाइनाइट पावर मिलने वाला है इसमें, तो ये पोलिनोमियल फॉर्म नहीं कर रहा है, ठीक है, तो बहुत इनफाइनाइट पावर तक ये जाएगा, सो डिग्री नॉट डिफाइन, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बल्कि मैं बता देता हूँ, साइन के साथ में हो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हो, या एक्सपोनेंशियल का पावर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हो, या लॉग का पावर डिफरेंशियल, लॉग के साथ डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हो, या कॉस के साथ हो, टेन के साथ हो, तो इन सब केसेस में आपको डिग्री नॉट डिफाइन होगा, क्योंकि इनफाइनाइट पावर का आपको एक्सपेंशन मिलता है। करेक्ट है जी, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, ताकि हम लोगों का जगह फिर क्लियर हो जाए। चलिए अब एट नंबर की बारी। एट नंबर को आप खुद से बनाइए, बहुत सिंपल है, ठीक है, होमवर्क रहेगा ये आपके लिए, ठीक है। वाई डैश का मतलब क्या होता है? वाई डैश का मतलब होता है differential coefficient of one order, यानी simply d y by d x को अपने वाई डैश बोलते हैं, प्लस फाइव वाई दिया हुआ है तो, तो बहुत लॉलीपॉप क्वेश्चन है, इसका आप आंसर दे दीजिए, ऑर्डर क्या होगा, डिग्री क्या होगा।
यहाँ पे अगेन देखेंगे तो फोर वाई डैश है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि four d two y by d x square दिया हुआ है, राइट, और प्लस क्या दिया हुआ है, cos d y by d x. Y dash का मतलब क्या है, cos d y by d x. Order define करना तो ईजी है, चूँकि एच ओ डी हमको क्या दिख रहा है कि दो ऑर्डर का है, सो इस इट्स ऑर्डर इज टू। लेकिन अगर डिग्री की बात करें तो अगेन ये कॉस के साथ में आपका डी सी आ रहा है d y by d x, तो आप डिग्री यहाँ पे लिख देना क्या, नॉट डिफाइंड, ठीक है। अक्सर क्वेश्चन आता है तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं ये दस, दस नंबर भी आप अपने से बनाइए, होमवर्क रहेगा आपके लिए, ठीक है। मैंने सारा कुछ समझा दिया है। ये तीन ऑर्डर का डीसी है, ये दो ऑर्डर का डीसी है, ये वन ऑर्डर का डीसी है, तो इसमें आप आराम से बताइए कि इसका DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर क्या होगा और इस DIFFERENTIAL EQUATION का डिग्री क्या होगा। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, कमेंट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे फिर से देखें इलेवन नंबर में, तो इसको अगर आप अच्छे से लिखोगे तो ये है आपका d two y by d x square, पहले तो दो ऑर्डर का डेरिवेटिव है, plus two d y by d x one order का है, plus sine y equal to zero. यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये एच ओ डी है सिंपली, ठीक है, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो इसका ऑर्डर टू है, तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, ऑर्डर टू आ जाएगा। O for order, order is two. और डिग्री क्या हो जाएगा, तो इसका पावर वन है तो इसका डिग्री भी आपका वन हो जाएगा। डी फॉर डिग्री, मैंने डी से डिग्री लिखा है, इक्वल टू वन। यहाँ पे भी देखिए साइन है, लेकिन साइन के साथ में वाई है, ध्यान दीजिएगा, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होता तब हम डिग्री को क्या लिखते, नॉट डिफाइन, लेकिन यहाँ पे आपको कोई डिफरेंशियल कोएफिशिएंट नहीं है तो डिग्री आपका डिफाइन होगा सिंपली, जो पावर है एच ओ डी का। तो ज़्यादा क्लियर रहना चाहिए, साइन कॉस टेन एक्सपोनेंशियल के साथ डीसी होगा, यानी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होगा, जब भी आप डिग्री को नॉट डिफाइन कीजिएगा, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फिर देखिए ट्वेल्व नंबर है, ये है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये देख रहे हैं कि ये भी सिंपल है, बट यहाँ पे देखिए डीसी आया हुआ है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आया हुआ है साइन के साथ में, तो यहाँ पे डिग्री तो आपका नॉट डिफाइन हो जाएगा, डिग्री क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन, राइट। हाँ, बट ऑर्डर तो स्टिल डिफाइन होगा, ऑर्डर हमेशा डिफाइन होता है। एच ओ डी देखना है आपको कि हाईएस्ट ऑर्डर कौन सा है, तो हाईएस्ट ऑर्डर यहाँ पे टू है, ऊपर नीचे सेम होगा, तो d two y by d x square है, तो इसका ऑर्डर टू है, सो इट्स ऑर्डर इज टू, तो ऑर्डर टू हो गया, डिग्री नॉट डिफाइन हो गया। तो इसी तरह का क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल भी आप करेंगे तब भी आपको कॉन्फिडेंस वही आएगा जो इतने से आ जाएगा, बस आपको कॉन्सेप्ट को क्लैरिटी में रखना है, ठीक है।
के ऑर्डर कब डिफाइन होता है, तो सिंपली जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है उसके ऑर्डर को ऑर्डर बोलेंगे, ये ऑलवेज डिफाइन होगा। डिग्री आपका तब डिफाइन होगा जब आपका जो, जो भी टर्म है वो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट में पॉलिनोमियल के फॉर्म में होना चाहिए, अदरवाइज वो डिफाइन नहीं होगा। तो आई होप आपके लिए फ्रूटफुल था, काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, बहुत सारा कंटेंट है चैनल पे जिसको पढ़ के आप डेफिनेटली एग्जाम को कवर कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।